भाई सामने अपने हैं Swift का twenty twenty four updated Z X I plus petrol variant, जो कि बिल्कुल टॉप वेरिएंट के साथ डुअल टोन के साथ रहने वाला है। इस गाड़ी का एक छोटा सा वर्कआउट रिव्यू करेंगे और जानेंगे कि Swift के Z X I plus dual tone variant में कितने कुछ आपको फीचर मिल जाते हैं और किस तरह से ये आपके लिए वैल्यू फॉर मनी रहने वाला है, किस प्राइस रेंज में इस गाड़ी में आपको कितने कुछ फीचर ऑफर कराए गए हैं। गाइस वीडियो में अंत तक बने रहें। स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले बात करेंगे गाड़ी के डायमेंशन को लेकर, क्योंकि हैचबैक सेगमेंट में इस गाड़ी में जो आपको स्पेस मिल जाता है, बढ़िया बूट स्पेस मिल जाता है। तो सबसे पहले अगर गाड़ी की लेंथ की बात की जाए तो अड़तीस सौ साठ एम एम की यहाँ पे आपको गाड़ी की लेंथ मिल जाती है, सत्रह सौ पैंतीस एम एम की मिल जाती है विड्थ, वहीं पे पंद्रह सौ बीस एम एम की यहाँ पे आपको मिलने वाली है गाड़ी की हाइट। बढ़िया यहाँ पे आपको डायमेंशन इस गाड़ी के साथ देखने को मिल जाएंगे। वहीं पर अगर ग्राउंड क्लियरेंस की बात की जाए, एक सौ तिरसठ एम एम का बढ़िया ग्राउंड क्लियरेंस यहाँ पे आपको ऑफर कराया गया है। यहाँ से आपको अलॉय व्हील के साथ one eighty five sixty five R fifteen के साथ डायमंड कट अलॉय व्हील के साथ टायर साइज यहाँ पे आपको मिल जाता है। वहीं साथ ही साथ यहाँ पे आपको पियानो ब्लैक फिनिश में जो ओ आर बी एम है वो यहाँ पे कुछ इस तरह से मिल जाते हैं टर्न इंडिकेटर के साथ। सबसे बड़ी चीज़ यहाँ पे आपको रूफ रेल जो है डुअल टोन के साथ मिल जाती है, जो कि काफ़ी प्यारा लुक निकाल कर दे देती है। तो ओवरऑल कुछ इस तरह से आपको प्यारी सी बढ़िया सी साइड प्रोफाइल यहाँ पे मिलने वाली है। लेके चलते हैं गाड़ी के रियर की ओर कि रियर का किस तरह से आपको जो है लुक देखने को मिल जाता है। तो भाई डुअल टोन के साथ ना काफ़ी बढ़िया एक बार फील आपको मिलने वाला है इस गाड़ी के साथ, क्योंकि जो रियर का लुक डुअल टोन के साथ निकल के आ रहा है वो काफ़ी प्यारा निकल के आ जाता है। बात करेंगे पीछे से तो यहाँ पे आपको L E D tail lamp देखने को मिल जाते हैं, जो कि अभी तक नहीं मिलते थे। फिलहाल पीछे से चार रियर पार्किंग सेंसर के साथ साथ रिफ्लेक्टर का ऑप्शन भी प्रोवाइड कराया गया है। यहाँ पे आपको मिलता है कैमरा, कुछ इस तरह से काफ़ी बढ़िया पोजीशन में मिल जाता है। यहाँ से आपको मिलती है Maruti Suzuki बैजिंग एंड साथ में आपको Swift का लोगो भी मिल जाता है। ऊपर से डिफॉगर वाइपर का ऑप्शन मिल जाता है। साथ में यहाँ पे आपको high stop mount tail lamp का ऑप्शन, उसी के साथ ऊपर से आपको पावर एंटीना का भी ऑप्शन मिल जाता है। तो कुछ प्यारी सी निकल के आ जाती है गाड़ी की रियर प्रोफाइल, जो कि काफ़ी ठीक ठाक लगती है हैचबैक सेगमेंट में। बात करते हैं गाड़ी के बूट स्पेस को लेकर, तो किस तरह से आपको जो है तो यहाँ पे काफ़ी बढ़िया आपको बूट स्पेस मिलने वाला है, जो, जो कि दो सौ पैंसठ लीटर का बूट स्पेस मिलने वाला है, काफ़ी सफिशिएंट रहने वाला है हैचबैक गाड़ी के साथ। यहाँ से आपको बूट लैम्प के साथ दो हैंगर का भी ऑप्शन दोनों ही साइड आपको यहाँ पे मिल जाता है। एंड रियर सीट में हेडरेस्ट का हेडरेस्ट भी एडजस्टेबल यहाँ पे आपको मिल जाते हैं। यहाँ से इसको कर देते हैं ऑफ और यहाँ से इसको ऑन करने के लिए बटन भी दे रखा है। बाकी बढ़ते हैं गाड़ी के को ड्राइवर साइड प्रोफाइल की ओर कि किस तरह से आपको जो है गाड़ी की को ड्राइवर साइड प्रोफाइल मिल जाती है। तो यहाँ पे आपको काफ़ी बढ़िया जो है गाड़ी की को ड्राइवर साइड प्रोफाइल के साथ साथ यहाँ पे आपको काफ़ी प्यारा जो है गाड़ी की साइड प्रोफाइल एंड जो लुक है वो काफ़ी अच्छा निकल के आता है रियर साइड प्रोफाइल का। लेकिन लुक्स के मामले में अपने अपने अलग अलग चॉइस, अलग अलग पसंद जरूर। बड़ी चीज़ यहाँ पे आपको ड्राइवर एंड को ड्राइवर दोनों ही साइड आपको कीलेस एंट्री का ऑप्शन मिल जाता है, जिससे कि आप गाड़ी की की जेब में रख के ईजिली जो है ड्राइवर डोर और को ड्राइवर डोर को लॉक अनलॉक कर सकते हैं। अब बढ़ते हैं गाड़ी के रियर कैबिन स्पेस की ओर कि रियर का कि रियर कैबिन स्पेस आपको तो भाई सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हैं पावर विंडो का ऑप्शन यहाँ से आपको मिल जाता है। यहाँ पे आपको क्रोम फिनिश का ऑप्शन मिलने वाला है, जो कि काफ़ी प्यारा जो है लुक यहाँ पे मिल जाता है। एंड सबसे बड़ी चीज़ यूटिलिटी स्पेस मारुति की गाड़ी में आपको भर के मिलने वाले हैं, जैसे कि आप यहाँ से देख सकते हैं बोतल होल्डर का ऑप्शन यहाँ पे आपको मिल जाता है। एंड रियर कैबिन स्पेस की बात की जाए तो कहीं ना कहीं काफ़ी बढ़िया इस हैचबैक में आपको जो है स्पेस देखने को मिल जाता है। एंड उससे भी बढ़िया चीज़ यहाँ पे आपको जो है रियर ए सी बैंड का भी ऑप्शन गाइस मिल जाता है, जो कि काफ़ी बढ़िया है। एंड हेडरेस्ट यहाँ पे आपको नहीं मिलता, लेकिन ओवरऑल सारे फीचर यहाँ पे आपको मिल जाते हैं। एंड रियर में जो हेडरेस्ट है वो भी एडजस्टेबल मिल जाते हैं। ड्राइवर डोर की ओर, लेकिन यहाँ से आप देख सकते हैं रिक्वेस्ट सेंसर का ऑप्शन आपको ड्राइवर और को ड्राइवर दोनों ही साइड प्रोवाइड प्रोवाइड कराया गया है। एंड ये वाली थीम जो है ना गाइस काफ़ी प्यारी निकलती है इस बार ट्वेंटी ट्वेंटी फोर अपडेटेड के साथ। यहाँ पे आपको क्रोम फिनिश का ऑप्शन मिल जाता है, आपको क्लोथेस का यूज़ मिल जाएगा, जो कि काफ़ी प्रीमियम बना देता है गाड़ी के एंट्रेंस को। यहाँ पे आपको चारों पावर विंडो मिल जाते हैं, suit up one suit down के साथ। यहाँ पे आप देख सकते हैं इलेक्ट्रिकल एडजस्टेबल मिरर मिल जाता है और यहाँ पे आपको स्पीकर के साथ यूटिलिटी स्पेस ठीक ठाक मिल जाती है। ड्राइवर सीट एडजस्टेबल का ऑप्शन यहाँ पे आपको मिल जाते हैं। सीट काफ़ी जो है कुशनी मिल जाती है। एंड ओवरऑल अगर देखा जाए गाड़ी का डैशबोर्ड तो काफ़ी प्यारा जो है आपको गाड़ी का डैशबोर्ड मिलने वाला है। गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं पुश बटन स्टार्ट के साथ आइडल स्टॉप स्टार्ट की ऑप्शन यहाँ पे आपको प्रोवाइड कराए गए हैं। ए सी के ब्लोर्स कुछ प्यारे से यहाँ पे आपको मिल जाते हैं। साथ में आपको मिलता है मारुति सुजुकी का लोगो। जा चुके हैं गाड़ी के डैशबोर्ड के अंदर और गाड़ी हमने स्टार्ट कर ली है। सबसे पहले चेक करेंगे कि गाड़ी में कितने कुछ आपको कैबिन नॉइस और किस तरह से आपको जो है गाड़ी में वाइब्रेशन मिलने वाला है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं भाई गाड़ी ऑन है, अंदर कोई भी इतना वाइब्रेशन तीन सिलेंडर के साथ आपको मिलने वाला नहीं है। फिलहाल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर कुछ इस तरह से यहाँ पे आपको मिल जाता है, जो कि काफी प्यारा लगता है। दोनों ही साइड यहाँ पे आपको एनालॉग मिलता है, लेकिन बीच में डिजिटल मिल जाता है, जो कि डिस्टेंस प्रॉपर्टी से लेकर सर्विस रिमाइंडर, डोर रिमाइंडर या फिर फ्यूल रिमाइंडर भी यहाँ पे आपको दे देता है। स्टीयरिंग यहाँ पे आपको flat bottom with piano black finish के साथ एक प्रीमियम वाला फील दे देता है। यहाँ पे आपको स्टीयरिंग पे ऑडियो मार्ट कंट्रोल के साथ क्रूज का भी ऑप्शन प्रोवाइड कराया गया है। यहाँ पे आपको टच स्क्रीन का ऑप्शन मिल जाता है, जो कि काफी बढ़िया साइज यहाँ पे निकल के आता है। ए सी के ब्लोर्स जो कि सामने से विजिबल होते हैं, काफी अच्छे लगते हैं। यहाँ पे जो सिल्वर क्रोम का यूज किया है काफी प्यारा लगता है।
एंड ए सी के जो बैंड्स हैं वो भी कुछ एक बढ़िया सा जो है लुक दे देते हैं। एंड यहाँ पे आपको बारह वोल्ट का चार्जर, यू एस बी का ऑप्शन एंड गाड़ी का डैशबोर्ड जो कि काफ़ी प्यारा लगता है। अब बढ़ते हैं गाड़ी के फ्रंट फेसिया की ओर की किस तरह से आपको जो है गाड़ी का फ्रंट फेसिया मिल जाता है, क्योंकि काफ़ी प्यारा जो है गाड़ी का फ्रंट फेसिया इस बार आपको मिलने वाला है, जैसे कि आप यहाँ से देख सकते हैं। लेकिन एक चीज़ काफ़ी बढ़िया लगी कि जो डुअल टोन के साथ गाड़ी का लुक है वो काफ़ी अच्छा निकल के आ जाता है, जैसे कि आप यहाँ से देख पाएंगे, प्यारा लगता है, काफ़ी अच्छा जो है लुक आ जाता है। यहाँ पे आपको प्रोजेक्ट के headlamp with D R L का ऑप्शन मिल जाता है एंड यहाँ से आपको मिलते हैं टर्न इंडिकेटर। उसी के साथ नीचे से फॉग लैम्प भी मिल जाता है आपको, जो कि काफ़ी प्यारा लगता है। एंड साथ में यहाँ पे आपको मिल जाती है पियानो ब्लैक फिनिश के साथ गाड़ी की ग्रिल, जो कि काफ़ी प्यारी लगती है और इस बार जो है थोड़ा सा चेंज भी किया गया है इस ग्रिल को, जो कि काफ़ी ठीक ठाक लगती है। साथ में मिल जाता है maruti suzuki का लोगो एंड नीचे से मिल जाता है ये डैम, जो कि काफ़ी प्यारा जो है गाड़ी का लुक डुअल टोन के साथ निकल कर आ जाता है, जैसे कि हम यहाँ से देख पाएंगे। काफ़ी प्यारा लगता है और काफ़ी ठीक ठाक यहाँ पे गाड़ी का लुक मिल जाता है। बात की जाए इंजन स्पेसिफिकेशंस को लेकर तो इस बार यहाँ पे आपको मिल जाता है तीन सिलेंडर इंजन, जो कि जेड टू ई सीरीज का रहने वाला है, जो जो कि अस्सी पॉइंट चार छह बी एच पी की पावर, एक सौ ग्यारह पॉइंट सात न्यूटन मीटर का टॉर्क भी जनरेट कर कर दे देती है। वहीं पे अगर बात की जाए गाड़ी के माइलेज को लेकर तो चौबीस पॉइंट आठ के एम पी एल का यहाँ पे बढ़िया माइलेज आपको मिल जाता है। एंड उसी के साथ साथ गाड़ी का जो स्पेस है वो भी इस बार काफ़ी बढ़िया है और जो परफॉर्मेंस है वो भी काफ़ी बढ़िया निकल के आता है। प्राइस रेंज की बात की जाए तो नौ लाख चौदह हज़ार पाँच सौ रुपये का एक्स शोरूम प्राइस आपको इस Z X I plus dual tone variant के साथ देखने को मिल जाता है। तो गाइस यही था Maruti Suzuki Swift twenty twenty four updated Z X I plus dual tone variant का एक छोटा सा बैकग्राउंड रिव्यू, जिसमें हमने जाना कि इस Swift के जेड एक्स आई वेरिएंट में कितने कुछ आपको फीचर मिल जाते हैं। गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कर दें। Thanks for watching.